नमस्कार में हुने वेटता संसत का शीत कालीन सत्र शुरू हो चुका है और वहीं दूसरी तरफ जेन्यू के स्टूडेंट्स सरकार के खिलाफ संसत तक मार्च निकालने के फिराक में है हलंके इसके लिए जेन्यू कॉलेज के बाहर 12144 को लागू कर दिया गया है साथी दिल्ली पुलिस भी इस मार्च को रोकने के लिए पूरी तरह मुस्तेद है वो स्टूडेंट्स को एक लाइन के बाहर नहीं निकलने दे रही है अब ये सिर्फ जेन्यू का मार्च ये प्रोटेस्ट नहीं रह गया है ये दिल्ली की अनी युनिवर्सिटीज का भी प्रोटेस्ट बन गया है क्यूंकि JNU की अपील पर और भी कई उनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स JNU के इस प्रोटेस्ट में शामिल हुए है एक अनुमान के मताबिक JNU के बाहर कम से कम 3,000 से ज्यादा स्टूडेंट्स मौजूद हैं और जो भी स्टूडेंट्स जरा सा भी माहौल खराब करता दिखाई दे रहा है उसे पुलिस उठा कर सीधा बस में भर कर ले जा रही है मौके पर वाटर कैनन, बैरिकेटिंग्स, फायर ब्रिकेट के सभी इंतिजाम किये गए हैं कि कैसे भी सरकार के विरोत में ये चात्र संसत तक कूछ ना कर पाएं पहले तो दिल्ली पुलिस ने स्टूडेंस को JNU के गेट पर ही रोकने की कोशिश की थी हलांकि स्टूडेंस अभी भी JNU गेट से ज्यादा आगे नहीं निकल पाएं हैं और पुलिस के मताबिक वो स्टूडेंस को इससे आगे आने भी नहीं देगी क्यूंकि आज राजधानी दिल्ली में पीमोदी समेट तमाम उंत्री गण, नेता, राजनेता सभी मौजूद हैं ऐसे में दिल्ली पुलिस को राजधानी का लौ एन ओर्डर मेंटीन करके रखना ही होगा वहीं स्टूडेंस भी अपनी मांग से टस्से मस नहीं होने को तयार हैं रो रहे हैं, चिला रहे हैं, नारे बाजी कर रहे हैं, धपली बजा रहे हैं, बेरिकेट्स तोड़ रहे हैं, अपना विरोध तर्च करा रहे हैं लेकिन अपनी मांगो को पूरा करने के लिए एक जुट है और पुर्जोर तरीके से सरकार का विरोध कर रहे है सुरक्षा को बनाय रखने के लिए दिल्ली पुलिस ने 9 कंपनी फोर्स लगाई है जिनमें पैरा मिलिटरी फोर्स भी शामिल है इसके अलावा करीब 12,000 पुलिस कर्मी तैनात किये गए हैं जिसमें दिल्ली पुलिस भी शामिल है आपको बता दे कि आखिरिये स्टूडेंस क्यों मार्च निकालना चाहते हैं क्यों सरकार के खिलाप इस तरह से अपना विरोध दर्च करा रहे हैं दरसल जैनियू प्रशासन ने स्टूडन्स की फीस में बढ़htaतरी की थी जिसके बास शात्रों ने इसका विरोध किया तो कॉलेज प्रशासन ने बड़ी पुई फीस में कटवती कर दी लेकिन छात्रों को फीस बढ़ोत्री कुलेकर लिया गया फैसला आप पूरी तरह से वापस चाहिए रोल बाग की मांग कर रहे हैं स्टूडेंस लगातार हंगामा कर रहे हैं और पिछले तीन हफते से इसी तरह प्रदर्शन कर रहे हैं हलंकी इसको लेकर HRD मंत्राले ने तीन से दसी सम्मिती भी न्युक्त कर दी है जो जेनियू की सामानी कारिप्रणानी बहाल करने के तरीकों की सिफारिश करेगी JNU के लिए बनाईगे HRD समिती छात्रों और प्रशासन से बातचीत करेगी और सभी समस्याओं के समाधान को लेकर सफारिश करेगी लेकिन छात्र मनमानी कर रहे हैं और प्रशासन को मोहलत देने के लिए भी तयार नहीं है वो लोगतांत्रिक देश का हवाला देकर सरकार के सामने अपना पक्ष दर्ज कराना चाहते हैं JNU प्रशासन का कहना है कि विश्विद्याले के शेक्षविक मान दंडो और एकैनमी कैलेंडर का पालन करना छात्रों के हित में होगा जिसके मताबिक उन्हें 12 दिसंबर से शुरू होने वाली अंतिम सेमिस्टर परिक्षा में अनेवारे रूप से शामिल होना होगा